Everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi maths classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे Class-8 में जो हमारा चैप्टर नंबर 14 है Mensuration, Worksheet-2 हमने स्टार्ट की हुई है। <clears throat> Worksheet-2 का लास्ट क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर 4। <clears throat> पहले एक बार स्टेटमेंट को ध्यान से देखें। देखो इसमें क्या दिया हुआ है, there is a pentagonal park. आपका एक पेंटागोनल पार्क है और पेंटागोनल क्या होता है, जिसमें 5 साइड्स हों। देखो ये है आपका पार्क, यहाँ से देखो 1 2 3 4 एंड 5, 5 साइड्स हैं इसकी, ठीक है। Neha and Nidhi divided it in two different ways to find its area. अब आप यहाँ से देखो दो गर्ल्स हैं, एक का नेम है नेहा और एक का नेम है निधि। दोनों को एक टास्क दिया गया कि आपकी ये जो फिगर है आपको इसका एरिया फाइंड करना है, ठीक है। और हमें फिगर में दिया हुआ है ये आपका 12 मीटर है, ये वाली दोनों साइड 15 मीटर की हैं, ठीक है, और ये दोनों साइड आपकी इक्वल हैं। और ये जो है यहाँ से आपका, ये आपका कितना दिया हुआ है 28 मीटर, सब कुछ दिया हुआ है। अब ये जो दो, अब नेहा ने क्या किया, नेहा ने जो ऊपर वाला वर्टेक्स था यहाँ से उन्होंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया, ठीक है। तो यहाँ से ये दो आपकी फिगर बन गई है, ठीक है। यहाँ से उसने तो इस तरीके से किया। अब आप यहाँ से देखो कि अगर मान लीजिए चलो उसने इस तरीके से ब्रेक कर भी दिया, तो यहाँ से अब आपको इसका एरिया फाइंड करना है तो कौन सा लगेगा। अब आप यहाँ से देखो ये भी आपका एक ट्रेपीजियम है क्योंकि ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है, एक ट्रेपीजियम और ये बीच में क्या आएगा इनका परपेंडिकुलर डिस्टेंस, क्योंकि 90 90 के एंगल बन रहे हैं। एक ट्रेपीजियम यहाँ और एक ट्रेपीजियम यहाँ, तो उसने तो दो ट्रेपीजियम में बांटा है, ठीक है। लेकिन जो निधि है उन्होंने क्या किया है, उन्होंने जो कंप्लीट फिगर है नीचे यहाँ बीच में इसको ऐसे मिलाया, ऊपर एक ट्रायंगल बन गया और नीचे एक आपका क्वाड्रिलेटरल कह लो या आप उसको रेक्टेंगल कह सकते हो, इस तरीके से उन्होंने बांटा है, ठीक है। अब हमें इस क्वेश्चन में देखो दोनों, अब उन्होंने बताया find the area of the park in both way. अब आपको दोनों ही गर्ल्स जैसे भी उन्होंने फिगर को बांटा है आपको उसी हिसाब से इनका क्या करना है, एरिया फाइंड करके बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम करेंगे नेहा का, ठीक है। यहाँ से आप पहले ऊपर लिख देना नेहास फिगर, ठीक है, नेहास फिगर मीन्स हम सारा क्वेश्चन पहले किसके हिसाब से करेंगे, नेहा के हिसाब से, ठीक है। तो हम यहाँ से फाइंड करेंगे एरिया ऑफ क्या है ये आपका, ये आपका एक पेंटागोनल पार्क है, पेंटागोनल पार्क, ठीक है, पेंटागोनल पार्क। अब आप यहाँ, आप इसके देखो क्या करो, आप इसके पॉइंट्स के नेम लिख दो यहाँ पर <clears throat> ए बी सी डी ई और एफ, ठीक है। तो अब आप यहाँ से देखो नेहा के अकॉर्डिंग क्या था, एक ये भी आपका क्या है, देखो मैं आपको यहाँ इसको थोड़ा रोटेट करके बताती हूँ। अगर हम इसको ऐसे यहाँ से ऐसे कर लें, थोड़ा जूम कर देती हूँ, ठीक है। अब आप यहाँ से देखो आपको दिख रहा होगा कि ये वाली लाइन और ये वाली लाइन कैसी है, पैरेलल है, ठीक है। ये लाइन और अब आपको पता है ट्रेपीजियम में क्या होता है, अपोजिट साइड का वन पेयर आपका कैसे होने चाहिए, पैरेलल होने चाहिए। तो ये दोनों लाइनें पैरेलल हैं और ये इनके बीच का क्या आ जाएगा, डिस्टेंस आ जाएगा। तो एक ट्रेपीजियम यहाँ है और एक ट्रेपीजियम यहाँ है, ठीक है, और दोनों का एरिया इक्वल ही आएगा। <clears throat> ठीक है, अब हम क्या करेंगे, दोनों ट्रेपीजियम का एरिया निकालो और दोनों को क्या कर दो, ऐड कर दो। लेकिन अभी मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बता रही हूँ, देखो इन्होंने, आ, पहले तो हमें इसमें इसकी डायमेंशन भी लिखनी पड़ेगी। उन्होंने बोला ये आपका कितना है, फिफ्टीन मीटर, ये भी फिफ्टीन मीटर है, तो ये भी फिफ्टीन मीटर है, ठीक है। नीचे वाला पूरा ट्वेल्व है, ये यहाँ से यहाँ तक आपका ट्वेल्व था, लेकिन आपने यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, परपेंडिकुलर क्या करेगा, हाफ यहाँ पर रह जाएगा, हाफ यहाँ पर रह जाएगा, तो ट्वेल्व को टू पीसेज में आप ब्रेक करोगे तो सिक्स मीटर यहाँ रह गए हैं हमारे पास और सिक्स मीटर यहाँ पर रह गए। और ए से डी कितना आएगा, इन्होंने बोला कि यहाँ से ये टॉप से लेकर यहाँ बॉटम तक, यहाँ पर आपकी ये पूरी लेंथ कितनी है, ट्वेंटी एट, तो ये आपका कितना आएगा, ट्वेंटी एट मीटर, ठीक है। अब आप यहाँ से देखो एक बार फिगर में, इस वाली फिगर में ये देखो यहाँ पर दो, दो ट्रेपीजियम है, इस ट्रेपीजियम में भी जो पैरेलल साइड है वो फिफ्टीन और ट्वेंटी एट है, इस वाले ट्रेपीजियम में भी फिफ्टीन और ट्वेंटी एट है, ठीक है। और यहाँ से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है यहाँ पर भी सिक्स मीटर है और यहाँ पर भी सिक्स मीटर है। तो हम क्यों ना ये करें कि एक ट्रेपीजियम का निकाल के उसको सिर्फ कितने से मल्टीप्लाई कर दें, टू से, ठीक है। आप ऐसे भी कर सकते हो यहाँ पर। <clears throat> तो हम यहाँ से, या फिर आप लिख ही दो, आप कंप्लीट लिखना चाहते हो तो आप कंप्लीट लिख दो। तो हम यहाँ पर लिखेंगे एरिया ट्रेपीजियम, एरिया ट्रेपीजियम, यहाँ पर ये आपका क्या है, इसका नेम लिखो, आपका जो लेफ्ट में है ये वाला, इसका नेम क्या आएगा, A D E F, A D E F plus area trapezium, area trapezium, और ये इधर वाला इसका नेम क्या आएगा, ए बी सी डी, ठीक है। ये वाली जो फिगर है A B C D, A B C O D, ठीक है। अब इसका एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या होता है, one by two into sum of parallel side multiply by height, ठीक है, यही होता है। अब आप यहाँ से देखो, अगर मैं इसको यहाँ से छुपा दूँ तो इसमें आपकी पैरेलल साइड कौन सी है, ये वाली और ये वाली, मीन्स ई एफ और ये आपका आ जाएगा F E A D, F E plus A D into one by two sum of parallel side multiply by height, height आएगी आपकी ई डी, ठीक है। प्लस अब यहाँ पर लिखो one by two into sum of parallel side, यहाँ से क्या आएगा, अब सेकंड फिगर ये है, सम ऑफ पैरेलल साइड आपकी क्या है, B C A D, B C A D into और हाइट आपकी क्या है ये डी सी या सी डी कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब आप सिर्फ इसमें इसकी वैल्यू पुट करो, आपका आंसर निकल जाएगा one by two sum of parallel side, ये फिफ्टीन और twenty eight, fifteen plus twenty eight into height अब आपकी यहाँ से ये है सिक्स। ऐसे ही दूसरे में भी सिंपल यही आएंगे, इसमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। Fifteen twenty eight into height है यहाँ पर सिक्स, ठीक है। आप इसको अगर फिगर को ऐसे देखोगे, ठीक है, तो यही आपकी हाइट है, ये ई डी, ठीक है। तो यहाँ से अब आप इसको सोल्व करो तो कितना आएगा, <clears throat> One by two into fifteen, और आप इसको ऐड करोगे तो कितना बन जाएगा, आप ऐड करो फिफ्टीन में ट्वेंटी एट ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर्टी थ्री इंटू सिक्स। ऐसे यहाँ पर भी ऐड करो one by two into forty three into six, ठीक है। इसको कैंसिल करो, टू थ्री ज़ार सिक्स, टू वन ज़ार टू, टू थ्री ज़ार सिक्स, तो इसको यहाँ पर मल्टीप्लाई करो, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री फोर ज़ार twelve, one twenty nine plus one twenty nine कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। <clears throat> ऐड करो तो कितना बनेगा, चाहो तो आप इसको यहाँ रफ में लिख के ऐड करो, वैसे मैं तो आपको कहूँगी कि जिस टाइम आपका पेपर हो रहा हो तो आप इसको लिख के ऐड करें, क्योंकि उसमें गलती होने के चांसेस ख़त्म हो जाते हैं। टू फिफ्टी एट, अब आपका यहाँ पर देखो सभी यहाँ पर मीटर मीटर लिखा हुआ है, तो आपके आंसर में भी आप यहाँ पर क्या लिखोगे, मीटर स्क्वायर। सॉरी आपको यहाँ मैं शायद नहीं दिखा। One twenty nine plus one twenty nine करेंगे तो आंसर में आपका आ जाएगा two fifty eight metre square. ये तो हमने किया किसके अकॉर्डिंग किया है, ये क्वेश्चन तो हमने किया नेहा की जो फिगर है उसके अकॉर्डिंग किया, ठीक है। दोनों ट्रेपीजियम, इस ट्रेपीजियम का निकाला, इस ट्रेपीजियम का निकाला और दोनों को क्या कर दिया यहाँ पर ऐड कर दिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हमारे पास जो यहाँ से निधि वाली फिगर है, ये वाली जो फिगर है हम इसके अकॉर्डिंग करेंगे, ठीक है। तो अब हम यहाँ से करते हैं हमारा क्वेश्चन स्टार्ट। ये हमारी है निधि's फिगर, निधि's फिगर। आपका एरिया यहाँ से मैं पहले ही बता दूँ आपको सेम आएगा, उसका रीज़न बताऊँगी क्या है। देखो मान लीजिए आपके आ, आप आपके फादर ने और आपके जो फादर के ब्रदर हैं दोनों ने प्लॉट लिया इसी टाइप का, वो उस पर घर बनाना चाहते हैं। आपके फादर ने तो बीच में से ऐसे बाउंड्री निकाल के इस टाइप से घर बना लिया, ठीक है, और आपके जो फादर के ब्रदर हैं उन्होंने इस टाइप से बनाया। लेकिन आप देखो उन्होंने जो जगह ली थी वो तो बराबर ली थी, ठीक है, और हमारी जो जगह होती है, जो हमारा प्लेस होता है उसी को हम एरिया कहते हैं, ये जो सरफेस है, ठीक है। और तो वो लिया तो बराबर था, तो मीन्स वो दोनों क्या आएंगे इक्वल। तो यहाँ से दोनों का चाहे हम किसी भी मेथड से एरिया निकाल लें, चाहे इसको मैच करें चाहे इसको मैच करें, लेकिन आंसर हमेशा हमारा क्या आता है, सेम ही आता है, ठीक है। तो अब हम यहाँ से ये जो फिगर है इसका भी नेम लिखेंगे। आप इसको चाहो तो ए बी सी डी में ही लिख लो, उससे कोई फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, या अगर आप यहाँ से लिख दो पी क्यू आर एस टी, ठीक है, अलग नेम देना चाहते हो तो अलग दे सकते हो, ठीक है। नीचे वाला आपका ट्वेल्व मीटर है, ये वाला आपका फिफ्टीन मीटर है, ठीक है। और ये दोनों आपकी, इन्होंने बोला कि ये साइड्स आपकी कैसी हैं, इक्वल हैं, इन्होंने ये बोला है, ठीक है। और आपको ये बोला गया था कि ये जो हाइट है वो आपकी कितनी थी, ट्वेंटी एट थी। अब आप यहाँ से देखें, ये जो फिगर है इसको ध्यान से देखना है, ठीक है। ये जो फिगर है आप इसको ध्यान से देखो, <clears throat> नीचे वाला देखो आपका, यहाँ आपने इसको इससे मिला है, ये वाली साइड इसके साइड फिफ्टीन के इक्वल है, ये ट्वेल्व है तो ये भी आपका कितना आ जाएगा, ट्वेल्व मीटर, ठीक है। तो यहाँ से ये फिफ्टीन, ये फिफ्टीन, ये ट्वेल्व, ये ट्वेल्व, तो नीचे वाला तो हमारा क्या बन गया, एक रेक्टेंगल, और ऊपर वाली हमारी क्या बन गई है, एक ट्रायंगल, ठीक है। तो हम यहाँ से फाइंड करेंगे निधि's फिगर, ठीक है। तो हम यहाँ से लिखेंगे area of pentagonal park, Area of pentagonal park. तो हम यहाँ से एरिया ऑफ पेंटागोनल पार्क लिखेंगे तो देखो यहाँ से हमें क्या लिखना पड़ेगा, ये नीचे तो हमारा क्या है, area of rectangle, area of rectangle plus area of ऊपर वाली हमारी क्या है, ट्रायंगल। ट्रायंगल का नेम क्या है, P T Q, P T Q. यहाँ से रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल का भी नेम लिख दो, क्या आएगा, यहाँ से आप लिख दो इसको क्यू, कहीं से भी स्टार्ट कर लो, T Q R S, T Q R S, ठीक है। ठीक है, ऐसे आपको दिख रहा होगा अच्छे से। तो अब हम यहाँ से देखो क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम एरिया, ये जो हमारा रेक्टेंगल है इसका एरिया लिखेंगे। एरिया क्या होता है, बेस मल्टीप्लाई हाइट। तो हम यहाँ से नहीं, बे sorry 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 length multiply breadth, length multiply breadth, ठीक है। रेक्टेंगल का एरिया होता है length multiply breadth plus area of triangle लिखना। अब आप यहाँ से देखो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, one by two base into height होता है, ठीक है। लेकिन अगर आप ये वाले ट्रायंगल देखोगे, चलो ठीक है बेस तो मान लीजिए कि हमारे पास ये ट्वेल्व है, लेकिन इसके ऊपर हमारे पास ये हाइट नहीं दी हुई है। तो मैं आपको पहले तो ये बताऊँगी कि ये हाइट हम फाइंड कैसे करेंगे, ठीक है। इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से दिख जाए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से, यहाँ से देखो हम यहाँ से ऐसे करेंगे, यहाँ पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, ठीक है। अब आप यहाँ से देखो, मैं अगर आपको यही फिगर दिखाऊं इधर वाली, यहाँ से इन्होंने बोला था कि ऊपर से लेकर यहाँ तक नीचे का ये जो डिस्टेंस है वो कितना है, ट्वेंटी एट है, ठीक है। मीन्स वीडियो यहाँ से बीच में ब्रेक हो गया था, तो मुझे थोड़ी सी वीडियो अलग से बना के मैं इसमें ऐड करूँगी। तो यहाँ थोड़ा रह गया था, ये वीडियो बीच में से बंद होगी, पता नहीं चला था। तो मैं आपको यहाँ से बता दूँ कि हम यहाँ तक पढ़ चुके थे। <clears throat> अब ये वाला पार्ट हो गया था, ये वाला कर रहे थे, थोड़ा सा बता चुकी थी, लेकिन एक बार दोबारा से रिपीट कर देती हूँ। इस फिगर में नीचे एक रेक्टेंगल है और ऊपर क्या है, एक ट्रायंगल, ठीक है। तो हमने यहाँ ये लिख दिया था, इसलिए मैं सिर्फ इसको रिपीट ही करूँगी। यहाँ से देखें, ठीक है, यहाँ से अब आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। हम इसमें हम क्या करेंगे, हमें अब ये जो निधि वाली फिगर है मुझे इसका एरिया फाइंड करना है, ठीक है। अब आपको यहाँ से दिख रहा होगा, एक सेकेंड, ठीक है, Nidhi's figure area of pentagonal park, ठीक है। ये जो पेंटागोनल पार्क है मुझे इसका एरिया फाइंड करना है। तो इसको हमने दो पीसेस में ब्रेक किया, नीचे वाला तो ये क्या है, रेक्टेंगल है और ऊपर वाला ट्रायंगल, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया एरिया ऑफ रेक्टेंगल, नीचे वाला रेक्टेंगल का नेम क्या है, टी क्यू आर और एस, ठीक है। यहाँ पर लिख दिया T Q R S plus ऊपर वाली जो ट्रायंगल है इसका area, area of triangle P T Q. नीचे हम सिर्फ नीचे वाली रेक्टेंगल का एरिया निकाल देंगे और ऊपर वाली ट्रायंगल है, दोनों के एरिया निकाल के उनको ऐड कर देंगे, ठीक है। अब रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, रेक्टेंगल के एरिया का फॉर्मूला होता है लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ, ठीक है, प्लस एरिया ऑफ ट्रायंगल का हमारे पास फॉर्मूला होता है one by two into base multiply by height, ठीक है। अब यहाँ से देखो, अ, ये, अब मुझे यहाँ से इसमें देखना है कि लेंथ और ब्रेड्थ कितनी है, ठीक है।
अब यहाँ से देखो इसमें लेंथ तो ये आ जाएगी यहाँ इस पॉइंट से लेके यहाँ इस पॉइंट तक, ठीक है, एस आर, एस आर हम यहाँ लिख देंगे एस आर, ठीक है, और ब्रेड्थ कितनी होगी ये क्यू आर, तो मैंने यहाँ क्यू आर लिख दिया, ठीक है, प्लस अब आप यहाँ से देखो ये जो ट्रायंगल है मुझे इसका एरिया फाइंड करना था, ठीक है, इसमें सिर्फ मुझे ये पता था ये ट्वेल्व है और ये जो दो ट्रायंगल की साइड थी वो हमारी कैसी थी, इक्वल थी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ देखो मैंने यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ, ये दरअसल मैंने पहले पढ़ा दी थी लेकिन वो बीच में से वीडियो बंद हो गया, मुझे पता नहीं चला उसका, इस वजह से अब ये मैं लिख चुकी हूँ, सिर्फ मैं आपको ऐसे समझा रही हूँ, ठीक है। यहाँ से हम क्या करेंगे, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, ठीक है। अब यहाँ से देखो मैंने इस परपेंडिकुलर को यहाँ तक तो ये डार्क लाइन किया, लेकिन नीचे मैंने डॉटेड लाइन ली है, मीन्स नीचे वाला मैं एक तरीके से ड्रॉ नहीं कर रही हूँ। अब मुझे यहाँ से परपेंडिकुलर की लेंथ निकालनी है कि पी से लेके ये यू तक, ये ऊपर वाला पॉइंट एक बार इसको थोड़ा और जूम कर लेते हैं, ठीक है। हाँ जी, अब आपको अच्छे से दिख रहा होगा। अब आपको देखो यहाँ से ये, अब मुझे ट्रायंगल का एरिया निकालना है। ट्रायंगल का एरिया होता है base multiply by one by two base multiply by height. अब मुझे हाइट नहीं पता, मुझे हाइट फाइंड करनी थी क्योंकि फिगर में आपकी ये दी नहीं हुई थी, ठीक है। यहाँ से देखो ये जो फिगर है इसमें आपको सिर्फ ये दिया हुआ है कि ये पूरा ट्वेंटी एट है, ये ट्वेल्व है, ये फिफ्टीन है, ये फिफ्टीन, यहाँ से ऊपर से लेके नीचे तक का ट्वेंटी एट है, ठीक है। मैंने यहाँ से ऊपर से नीचे तक ऐसे कि यहाँ इसमें यहाँ पर एक ऐसे लाइन ड्रॉ की है, ठीक है। अब मुझे निकालना है कि ऊपर वाला पार्ट कितना है और नीचे वाला पार्ट कितना है। नीचे वाले की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी क्योंकि ऊपर वाला निकालना है इसके लिए मुझे पता होना चाहिए कि नीचे वाला भी कितना है। अब आप यहाँ से देखो ये रेक्टेंगल है, इसमें यहाँ से टी से ऐसे नीचे वाला पार्ट फिफ्टीन है, ठीक है, है ना। यहाँ से देखो ये टी से लेकर एस तक का पार्ट फिफ्टीन है, क्यू से लेकर आर तक का पार्ट भी फिफ्टीन है, तो यहाँ से ये यू से लेकर यहाँ नीचे ये वाला पार्ट भी आपका कितना होगा, ये आपका फिफ्टीन होगा। कंप्लीट लेंथ तो है ट्वेंटी एट, लेकिन सिर्फ नीचे वाला पार्ट कितना है, फिफ्टीन है। तो अगर आपको ये पी से यू निकालना है, पी से यू निकालना है, तो आपको इसके लिए ये मैंने यहाँ ऊपर लिखा हुआ है, इसके लिए आप क्या करोगे, पूरी लेंथ यहाँ पी से लेके यहाँ इस नीचे पॉइंट तक आपका कितना है ट्वेंटी एट। ट्वेंटी एट में सिर्फ अगर आप ये नीचे वाला पार्ट अगर माइनस कर दोगे तो सिर्फ ये यहाँ से ये ऊपर वाली लेंथ रह जाएगी। तो नीचे वाला पार्ट कितना है, जब ये फिफ्टीन है तो यहाँ तक का भी कितना है फिफ्टीन, तो पूरा ट्वेंटी एट है, नीचे तक का फिफ्टीन है। ट्वेंटी एट में से फिफ्टीन माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा थर्टीन मीटर। तो मुझे पता चल गया कि ये पूरा ट्वेंटी एट था, नीचे तक का फिफ्टीन था, पूरी लेंथ में से नीचे वाला हटा दिया, रिमूव कर दिया, और मैथ में रिमूव करने को क्या बोलते हैं, माइनस करना। नीचे वाला ट्वेंटी एट में से फिफ्टीन माइनस कर दिया तो थर्टीन, तो ये जो परपेंडिकुलर की लेंथ है ये हमारे पास कितना आ जाएगा थर्टीन, ठीक है, क्लियर है। अब आप यहाँ से देखो मुझे अब ये जो ट्रायंगल है इसका एरिया निकालना है, तो इसका फॉर्मूला है one by two base multiply height, ठीक है। वन बाई टू बेस की जगह अब देखो आपका बेस तो आ जाएगा ये टी क्यू मल्टीप्लाई हाइट आ जाएगी आपकी पी, पी से लेकर मैंने इस पॉइंट को यू नेम दिया पी यू, ठीक है, पी यू। अब हम सिर्फ इसमें क्या करेंगे, जिस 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 साइड की जितनी लेंथ है वो उसमें फिल कर देंगे, ठीक है। तो अब आप यहाँ से देखो, मुझे इसमें से लेंथ एस आर, एस आर थी ट्वेल्व, तो मैंने लिखा twelve, Q R, Q R मेरी फिफ्टीन, मतलब लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ, तो ट्वेल्व मल्टीप्लाई फिफ्टीन यहाँ पर लिख दिया, plus one by two as it is. अब बेस देखो, बेस इसमें ये टी क्यू है जिसकी लेंथ कितनी है ट्वेल्व, तो टी क्यू की जगह लिखा ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय, अब यहाँ पर मुझे पी यू लिखना और पी यू की लेंथ मैंने निकाली थी वो कितना था थर्टीन, तो यहाँ थर्टीन, ठीक है। अब सिर्फ हमारे लिए हमारा जो मेन काम है वो क्या है, हमें सिर्फ ये कैलकुलेशन वर्क करना है और कुछ नहीं, ठीक है। तो यहाँ से ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाई फिफ्टीन है, वन बाई टू मल्टीप्लाई ट्वेल्व और थर्टीन लिखा था, ठीक है। हम इसको कैंसिल करते हैं, टू वन ज़ार टू, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, ठीक है। ट्वेल्व को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा वन एटी, आप मल्टीप्लाई करके देख लेना वन एटी ही आएगा, प्लस टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, ठीक है। तो यहाँ थर्टीन और सिक्स रह गए, थर्टीन को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे आपको थर्टीन की टेबल आती होगी, थर्टीन सिक्स आर सेवेंटी एट, बस लास्ट में हम वन एट्टी में और सेवेंटी एट ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा वन एट्टी प्लस ट्वेंटी एट, मैंने यहाँ पर रफ रफ में ऐड किया तो इनको ऐड करते हैं तो कितना आता है two fifty eight metre square, ठीक है। अब आप यहाँ से देखो, अब आप यहाँ देखेंगे आ, हमने जो क्वेश्चन है वो दो पीसेस में किया था। पहले नेहा की फिगर का निकाला था, उसका भी आंसर आया था टू फिफ्टी एट मीटर स्क्वायर, दो ट्रेपीजियम बना के निकाला था। लेकिन जो ये हमारी निधि वाली फिगर थी इसमें नीचे एक रेक्टेंगल और ऊपर एक ट्रायंगल, दोनों का हमने यहाँ से निकाल के इनको ऐड किया, ठीक है। दोनों को निकाल के ऐड किया तो इसका भी आंसर हमारा कितना आ रहा है टू फिफ्टी एट। नेहा से भी और निधि से भी दोनों के तरीके से ही हमने उसका एरिया निकाला तो वो हमारा आया टू फिफ्टी एट मीटर स्क्वायर, ठीक है। आप ये पूरी कंप्लीट फिगर को किसी भी तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करोगे, चाहे आप उसके दो ट्रेपीजियम बनाओ, चाहे एक रेक्टेंगल और एक ट्रायंगल बनाओ, तो लेकिन आपका एरिया वो है वो क्या आएगा, हमेशा सेम आएगा। तो आप किसी भी टाइप से पूरी कंप्लीट फिगर को डिस्ट्रीब्यूट कर लो। तो यहाँ पर इस वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर फोर करवाया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। इस चैप्टर की जितनी भी वीडियोज़ हैं उन सब वीडियोज़ की प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से भी हेल्प ले सकते हैं। Thank you so much.